हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बजट मोबाइल्स। एक मोबाइल है Samsung की तरफ से और एक मोबाइल है Redmi की तरफ से। Samsung Galaxy M10 जो आपको मिलता है सिर्फ सात हज़ार रुपये, इसका रेट काफ़ी कम हो गया। और दूसरी तरफ है Redmi का सेवन जो आपको मिलता है इससे पंद्रह सौ रुपये महंगा साढ़े आठ हज़ार रुपये के अंदर। तो इन दोनों मोबाइल्स में सिर्फ पंद्रह सौ रुपये का फ़र्क है। तो इस वीडियो में मैं आपको कंपेरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियाँ हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपकी ज़रूरत के हिसाब से सबसे अच्छा कौन सा रहेगा। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं सात हज़ार में Samsung के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल और इसी के ठीक नीचे आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस डेटा केबल की क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है, लेंथ इसकी नॉर्मल है और इस मोबाइल के साथ आपको USB to micro USB cable मिलती है। क्योंकि एक बजट मोबाइल है तो इसके अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट नहीं मिलता, तो ये इतनी बड़ी कमी नहीं है। इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये व्हाइट कलर के अंदर चार्जर, जिसकी क्वालिटी आपको बहुत अच्छी मिलती है, लेकिन इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है सिर्फ फाइव what one ampere का। तो अगर फाइव what to ampere का आउटपुट रहता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो ये सारा सामान तो आपको मिलता है सात हज़ार रुपये में Samsung Galaxy M10 के साथ। इसके अलावा बॉक्स के अंदर आपको एक सिम इजेक्टर टूल भी लगा हुआ मिल जाता है कुछ इस तरीके के लुक में। चलिए देखते हैं अगर आप पंद्रह सौ रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो साढ़े आठ हज़ार में Redmi 7 के साथ आपको क्या क्या मिलता है। तो इसमें भी सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल और अंदर की तरफ आपको रखे हुए मिलते हैं कुछ यूजर मैनुअल। कवर आपको Samsung Galaxy M10 के साथ नहीं मिलता, लेकिन Redmi 7 के साथ आपको सिंपल सा ट्रांसपेरेंट कवर मिलता है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। इसके बाद आपको बॉक्स के अंदर रखा हुआ मिलता है इसी के ठीक नीचे मोबाइल, जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। इससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। इस मोबाइल के साथ भी आपको बहुत अच्छी क्वालिटी के अंदर डेटा केबल मिलती है। लेंथ इसकी नॉर्मल है, लेंथ इसकी आपको ज़्यादा मिलती है Samsung Galaxy M10 की केबल से, लेकिन इस मोबाइल के साथ भी आपको USB to micro USB cable ही मिलती है। टाइप सी केबल का सपोर्ट इस मोबाइल के अंदर भी आपको नहीं मिलता। बाकी इसके बाद आपको रखा हुआ मिलता है ये चार्जर ब्लैक कलर के अंदर कुछ इस तरीके के लुक में। इसकी क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है। इसके अंदर अच्छी चीज़ यह आपको आउटपुट ज़्यादा मिलता है फाइव what to ampere का, तो ज़्यादा बढ़िया क्वालिटी में आपको चार्जर मिलता है Redmi 7 के साथ Samsung से। तो ये सारा सामान आपको मिलता है साढ़े आठ हज़ार रुपये में Redmi 7 के बॉक्स के अंदर। तो पंद्रह सौ रुपये रेट ज़्यादा होने की वजह से आपको Redmi 7 के साथ एक तो चार्जर ज़्यादा अच्छा मिलता है और एक कवर मिलता है बॉक्स के अंदर। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर अपनी जगह बहुत ही अच्छा सामान मिलता है आपको। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ मोबाइल के डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलता है बहुत ही ज़्यादा बढ़िया डिज़ाइन। ये दोनों ही मोबाइल्स मेरे पास ब्लू कलर में हैं। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इन दोनों मोबाइल्स के बैक पैनल पे बहुत अच्छी लग रही है। डिज़ाइन के अंदर ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन Redmi 7 के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है जो कि आपको Samsung Galaxy M10 के अंदर नहीं मिलता, लेकिन इसका रेट काफ़ी कम है सात हज़ार रुपये के हिसाब से, तो इस मोबाइल के अंदर ये इतनी बड़ी कमी नहीं है। इसके अलावा बात करें कैमरे के बारे में तो M10 के अंदर आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा है पाँच मेगापिक्सल का।
और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है पाँच मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ Redmi 7 में आपको पीछे दो कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है बारह मेगापिक्सल का, दूसरा है दो मेगापिक्सल का और इसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा मिलता है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको रेट के हिसाब से बहुत अच्छी मिलती है। बाकी कैमरे के लिए, फोटोग्राफी के लिए आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा Redmi 7 और वीडियोग्राफी के अंदर ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस आपको मिलती है Samsung के अंदर। इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छे कलर्स मिलते हैं वीडियो रिकॉर्डिंग में। चलिए कर लेते हैं दोनों ही मोबाइल्स को स्टार्ट में आपको दिखा देता हूँ यूजर इंटरफेस के अंदर कितना फ़र्क है, किस मोबाइल के अंदर आपको ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस मिलता है। उससे पहले बात करें डिस्प्ले के बारे में तो Samsung के अंदर आपको डिस्प्ले साइज मिलता है 6.22 इंचेस का और Redmi 7 के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.26 इंचेस की। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको लगभग बराबर ही साइज में डिस्प्ले मिलती है और एक छोटी नॉच भी मिल जाती है। बाकी यूजर इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है आपको। Redmi 7 में आपको स्क्रीन पे ही सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और Samsung के अंदर आप ऊपर की तरफ ऐसे स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिलती हैं। तो ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस आपको Samsung के अंदर मिलता है Redmi 7 से। इसके आइकन ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, यूजर इंटरफेस में ज़्यादा बढ़िया है Samsung. करीब से मैं आपको इन दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले दिखा देता हूँ। हल्के से एजिस बेजल्स के अंदर आपको फ़र्क मिलता है, Samsung के डिस्प्ले में ज़्यादा कम मिलते हैं Redmi 7 से और नॉच भी ज़्यादा अच्छी Samsung की लग रही है। लेकिन डिस्प्ले के अंदर जो कलर्स हैं, वो जो क्वालिटी आपको मिलती है वो ज़्यादा बढ़िया मिलती है Redmi 7 के डिस्प्ले में। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर, एजेस बेजल्स, नॉच के अंदर आपको ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले मिलती है Samsung में और कलर्स में ज़्यादा अच्छी डिस्प्ले मिलती है Redmi 7 के अंदर। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो आपको सिम की ट्रे मिलती है और दोनों ही मोबाइल्स में अच्छी चीज़ यह है आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं और दो जियो के फोर जी के सिम भी एक साथ चला सकते हैं। राइट साइड पर आपको वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स मिलते हैं। Redmi 7 में ये खूबी है, ऊपर की तरफ इसमें आपको I R blaster मिलता है जिससे आपका एम आई रिमोट आराम से काम कर जाएगा। टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से आराम से चला सकते हैं। Samsung के अंदर आपको मिलता है एंड्रॉइड का ओरियो वर्जन ओरियो 8.1 और Redmi 7 में आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड पाई। रिसेंट एप्लीकेशन की विंडोज़ आप देख सकते हैं, थोड़ी बड़ी विंडोज़ देखने को मिलती है आपको Samsung में। तो ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस तो आपको Samsung के अंदर ही मिलता है। बाकी बात करें बैटरी के बारे में तो चौंतीस सौ एम एच की बैटरी आपको मिलती है Samsung Galaxy M10 में और Redmi 7 में आपको मिलती है चार हज़ार एम एच की बैटरी। बैटरी बैकअप आपको ज़्यादा बढ़िया मिलता है Redmi 7 के अंदर Samsung से। वैसे तो ये दोनों ही मोबाइल्स बैटरी के अंदर अच्छे हैं, आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है, लेकिन फिर भी आपको ज़्यादा अच्छा बैटरी बैकअप Redmi 7 के अंदर मिलता है। बात करें प्रोसेसर के बारे में तो एक्सिनोस का 7870 प्रोसेसर आपको मिलता है M10 में और Redmi 7 में आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 632। तो ज़्यादा पावरफुल प्रोसेसर आपको मिलता है Redmi 7 के अंदर Samsung से। प्रोसेसर में ज़्यादा अच्छा है Redmi 7। इसके अलावा 7000 में Samsung के अंदर आपको मिलती है दो जी बी की रैम और सोलह जी बी की इंटरनल स्टोरेज और Redmi 7 में साढ़े आठ हज़ार में आपको मिलती है दो जी बी की रैम और बत्तीस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। रैम तो आपको दोनों ही मोबाइल्स में दो जी बी की मिलती है, लेकिन पंद्रह सौ रुपये रेट ज़्यादा होने की वजह से आपको Redmi 7 के अंदर मेमोरी ज़्यादा मिलती है Samsung से। तो ये सारी चीज़ें तो आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। देखिए रेट के अंदर सिर्फ पंद्रह सौ रुपये का फ़र्क है, फिर भी इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको कुछ ना कुछ कमियां भी देखने को मिलती हैं, कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ। कुछ चीज़ों के अंदर Samsung ज़्यादा अच्छा है और कुछ चीज़ों में Redmi 7। तो सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको किसके ऊपर ज़्यादा भरोसा है आपको Samsung पे भरोसा है या फिर आपको Redmi पे भरोसा है। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ कौन सी है। देखिए, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का यूज़र इंटरफेस, आपको यूज़र इंटरफेस बहुत ज़्यादा मैटर करता है तो आप Samsung लीजिएगा। यूज़र इंटरफेस इस मोबाइल के अंदर बहुत अच्छा आपको मिलता है, चलाने में ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया लगता है। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के कैमरे की, तो फोटोग्राफी के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए Redmi 7, इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा मिलता है। बाकी अगर आपको वीडियो रिकॉर्ड करनी है तो Samsung का मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा, आप Samsung Galaxy M10 लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल की बैटरी की, तो बैटरी बैकअप दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको आराम से एक दिन का मिल जाता है, लेकिन और ज़्यादा बढ़िया बैटरी बैकअप आपको Redmi 7 के अंदर मिलता है, तो ज़्यादा अच्छी बैटरी के लिए आप Redmi 7 लीजिएगा। बाकी अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के प्रोसेसर की, आप एक हैवी यूज़र हैं, तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल ही प्रोसेसर मिलता है, लेकिन ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर आपको Redmi 7 में मिलता है, तो ज़्यादा अच्छे प्रोसेसर के लिए आप Redmi 7 लीजिएगा। इसके अलावा अगर आपकी मेन ज़रूरत है मोबाइल के डिज़ाइन की, तो डिज़ाइन में ये दोनों ही मोबाइल्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। ब्लू कलर में आप देख सकते हैं दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। Samsung के अंदर ये कमी है, इसके अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता, Redmi 7 में मिल जाता है। बाकी अगर आपके लिए मैटर करते हैं डिस्प्ले के कलर्स, तो, तो आप Redmi 7 लीजिएगा। इसकी डिस्प्ले क्वालिटी आपको ज़्यादा बढ़िया मिलती है, इसके डिस्प्ले में आपको कलर्स बहुत अच्छे मिलते हैं। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करते हैं एजेस, बेजल्स और नॉच ज़्यादा, तो वो हल्के से आपको कम मिलते हैं Samsung में, और नॉच भी इसकी ज़्यादा। तो ये आपकी पसंद के ऊपर मैटर करता है, आपको एजेस, बेजल्स कम चाहिए या फिर आपको डिस्प्ले के अंदर कलर ज़्यादा अच्छे चाहिए। इसके अलावा हर एक चीज़ के हिसाब से देखा जाए तो ये दोनों ही मोबाइल्स अपनी अपनी जगह बहुत अच्छे हैं। सात हज़ार के हिसाब से Samsung Galaxy M10 भी बहुत बढ़िया है और साढ़े आठ हज़ार में Redmi 7 भी बहुत अच्छा है। बाकी मुझे इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा यूज़र इंटरफेस होने की वजह से मुझे Samsung Galaxy M10 पसंद आया। सात हज़ार रुपये के हिसाब से ये मोबाइल बहुत अच्छा है। आप मुझे बताइएगा कमेंट करके आपको कौन सा पसंद आया इन दोनों में, ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दिएगा, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लिएगा, उसके साथ बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।